चुने हुए लोगों को, दो तीन लोगों को होता है। दिल्ली में पार्लियामेंट हाउस में मैंने अदानी जी के बारे में भाषण दिया कि हिंदुस्तान में सारे के सारे बिजनेस, सारे की सारी इंडस्ट्रीज उनके हवाले किए जा उनके हवाले की जा रही हैं, उनको दी जा रही हैं, चाहे वो एयरपोर्ट हो, पोर्ट्स हो, सड़कें हो, सारी की सारी चीजें अदानी जी को दी जा रही हैं। और यही यहां हो रहा है। चुने हुए लोगों को, जो बीजेपी की सरकार के मित्र हैं, जिनका रिश्ता है, पूरा का पूरा फायदा उनको दिया जाता है। और इसके कारण प्रदेश में जबरदस्त भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। मैंने कहा कि युवाओं ने मैसेज दिया था कि उनको रोजगार नहीं मिलता, तो आज कांग्रेस पार्टी ने उन सब युवाओं को जवाब दिया है। जवाब क्या दिया कि तीन हजार रुपए हर महीने हर ग्रेजुएट को दो साल के लिए कांग्रेस पार्टी देगी। पंद्रह सौ रुपए हर महीने डिप्लोमा होल्डर्स को दो साल के लिए देगी। क्योंकि हम आपकी कठिनाई समझते हैं, आपकी मुश्किल समझते हैं। हम जानते हैं कि बीजेपी की सरकार आपको रोजगार नहीं दे पा रही है, आपको कष्ट हो रहा है, आपको मुश्किल हो रही है, इसलिए हमने ये आपके लिए कदम उठाया है। तीन हजार रुपए हर महीने ग्रेजुएट्स के लिए, पंद्रह सौ रुपए हर महीने डिप्लोमा होल्डर्स के लिए, दो साल के लिए। और हम वहां नहीं रुकेंगे, हम वहां नहीं रुकेंगे। दस लाख युवाओं को कांग्रेस पार्टी की सरकार पांच साल के अंदर इस स्टेट में रोजगार दिखाते दिखा के देगी। और ढाई लाख जो सरकारी वैकेंसीज हैं उनको हम पूरा करके भर के कर्नाटक के युवाओं को दिलवाएंगे। यात्रा में महिलाओं ने अपनी कठिनाइयों के कठिनाइयों के बारे में बोला।
हमने पहले अनाउंस किया है कि दो हजार रुपए हर महीने हम महिलाओं की, कर्नाटक की महिलाओं को गृह लक्ष्मी स्कीम में दिलवाएंगे और अन्नभाग्य स्कीम में 10 केजी 10 केजी चावल हर बीपीएल परिवार को कांग्रेस पार्टी दिलवाएगी। और गृह ज्योति स्कीम 2000 यूनिट मुफ्त में बिजली कांग्रेस पार्टी देने वाली है। तो ये हमारे वायदे हैं। एक और बात उठी थी, यात्रा में उठी थी, जो वायदा सरकार ने किया है एससी रिजर्वेशन को 15 परसेंट से 17 परसेंट, एससी एसटी रिजर्वेशन को 3 परसेंट से 7 परसेंट। जो।